तो दोस्तों अभी मैं हूँ वानारसी के मौनिगंड का घाट पर यह जो मंदिर देख रहा है यह आपका स्री तर्किस्वर महादेव मंदिर जो कि मौनिगंड का घाट पर रिस्तित है और यह है आपका छोटा सा पार्क है जो कि यहां पर जगा होने करण यहां पर पार्क किय गया है तो पया बहन तो चलिए आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने पर आपका 20 साइड में है मर्नी कर्णी का कुंड तो चलिए सब सब पहले उसको दखाता हूं उसके बाद आपको लेकर चलूंगा रतनिस्वर महादेव मंदिर देखाने हैं अब जानते हैं जानते हैं जानते हैं यह सामने देख रहांगे यह मंदिकंड का कुंड जो कि वर्तवान समय में आप देख रहांगे पूरी तरह से यह कुंड सुक चुका है सिर्फ इसमें आपको मिट्टी बालू नजरा रहा होगा यह देखिए उसके बार में भी लिखा हुआ है और यह जो सामने देख रहा है यह है आपका रतनेशवर महादेव मंदीर जो कि आप देख रहोंगे दाहिने साइड का जुका हुआ है और कई लोग इसे कासी करवट पिक करते हैं लेकिन यह कासी करवट नहीं है यह है आपका रतनेश्वर महादेव मंदिर अब देखने अभी वर्तमा समय में देखा जातों आथा मंदिर यहाद पानी में डुगा हुआ है और आथा देख रहोंगे जो की पुरा मिट्टी वालू से पुरा भरा हुआ है यह देखिए नजारा कुछी सब्रकार है आप देख रहोंगे जो की पत्थरों को तराज को बहुत ही खुबसूरत आप देख रहोंगे जो की नकासी बनाए गया है और इसी मोनिकन का घाट सटा हुआ है आपका सिंधिया घाट कर दोटिया के उपरा हुआ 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 है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और दोस्तों आपको बता दे कि अगर आप वाराणसी के जो बाला का आप नाजारा देखे होंगे बाला में जो मंदिर डुबा रहता है यही मंदिर है जो उसका छोटा सिंखर दखाए जाता है कि पुरा वाराणसी के जाने घाट डुब चुका है यही है याप का श्री दत्त तरय पादू का मंदिर यह लिखा हुआ है और आपको इसका सिखर भी देखा देते हैं यह आप देख रहु आप उपर जो सिखर भी है दिखता है बाल में तो यह सिंधिया घाट से ना जा रहा है सिंधिया घाट का सामने बोड भी लगा हुआ है सिंधिया घाट का और आपको बता दे कि मंडिकंड का घाट पर जो सभी लोग पार्थिक सरीर जलाने के लिए आते हैं जलाने के बाद ये इसी सिंधिया घाट पर ये लोग ना आते हैं यह देखे, यह सामने आपका है साइबेरियन पच्छी, यह देख रहे हैं, सिंदिया घाट से बहुत इकुप्सूरत ना जा रहा है, सामने आपका साइबेरियन पच्छी, सीड़ी पर बैठा हुआ है, इस फिटे, इस पिता में बितिकित करिसे बाते हैं, से बाते हैं, से बाते हैं, इस्राँ ऐ turkey लिए, इस ह्ति करिए है не पीन हैं, वे जह लोटी हो हुआ है, इस प्रह दो क कि ₹प्स, वा र में रेखिए, तो दोस्तों यह था आपका मनिकंड का कुंड से रतनेश्वर महादेव मंदिर दिखाते हुए सिंधिया घाट तक के नजारे जो की बहुत ही खुक्सूरन नजारा आप देख रहोंगे साइबेरिया बच्ची सिंधिया घाट पर यह देख रहे हैं यह सम नजारा आपको वानार्सी के घाट पर रहे है और ठंड के समय में देखने को मिलेगा साइबेरिया बच्ची आपका आगई बढ़ने पर आपका है संकटा घाट से सटा हुआ है आपका गंगा महल घाट तो चली आगए बढ़ते हैं यह देख रहाँ कि सामने आपका संकटा घाट रहाँ को पided किस अखमने आपका सो Jos내 Laut ने आपका है याग बढ़ने कि अजिये शन कंगा से आपका और यह है आपका गंगा महल घाट यही पर एक सिविलिंग भी बनाए गया है शलिए उसको भी देखाने कोशिज करते हैं यह आप देख रहा हूंगे जो कि बहुत ही प्यारा सिविलिंग बनाए गया है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसी रास्ते से अगर आप जाएंगे तो सीदे आप चले जाएंगे राज घाट और खिर्किया घाट और आगे बढ़ने पर आगका आजाता है भोसले घाट यह देखे आप देख रहा हूंगे जो कि बोर्ड की लगा हुगा है तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि यह मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हुगा अच्छा लगा हुगा तो लाइक कर दीजेगा और कमेंट करके भी जरूर बताएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार और हर हर महातिव